तो भैया प्रभास के फैंस का इंतजार हो चुका है खत्म। project k जो कि चर्चाओं में बनी हुई, इसके चर्चाओं में बने रहने की वजह थी एक तो प्रभास की फिल्म है, ऊपर से जो दो दिन पहले इसके मेकर्स ने इसका पोस्टर रिलीज किया था उसे देखकर जो लोगों का और प्रभास के फैंस का दिमाग खराब हुआ था ना, फैंस के मन में कहीं ना कहीं ये सवाल खड़ा हो चुका था कि शायद आदि पुरुष के बाद एक और प्रभास की कुछ इसी तरह की मूवी देखने को मिलने वाली है। लेकिन अब जबकि इसका टीजर निकलकर सामने आ चुका है और इसका जो नाम है, वास्तविकता में जो इसका नाम है project k नहीं है, जो नाम है वो पता चल चुका है और टीजर देखने के बाद फैंस के मन में एक बार फिर से उम्मीदों की किरण जाग चुकी है। तो चलिए जान लेते हैं कैसा है प्रभास की फिल्म project k का टीजर और क्या है इसका वास्तविक नाम, कौन-कौन है प्रभास के साथ में और प्रभास किस अवतार में हमें दिखाई देने वाले। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राहुल, स्वागत है आपका मेरे चैनल bollywood dome पर। प्रभास और दीपिका पादुकोण की film project K talk of the town बनी हुई है। चारों तरफ बस नाग अश्विन के निर्देशन में बनी इस फिल्म की ही चर्चाएं हो रही है। ऐसे में मेकर्स ने फिल्म के नए नाम की घोषणा कर दी है। मेकर्स ने इस mythological science fiction film project K का नाम Kalki दो हज़ार आठ सौ अंठानवे एडी रखा है। इतना ही नहीं, मेकर्स ने इस फिल्म की पहली झलक भी दिखा दी है। फिल्म का टीजर भी जारी कर दिया गया है। अगर बात की जाए फिल्म की पहली झलक की, तो जब मेकर्स ने project k से प्रभास का लुक जारी किया था तब लोग काफी निराश हो गए थे, लेकिन फिल्म के धांसू टीजर ने प्रभास के फैंस का उत्साह बढ़ा दिया है। टीजर वीडियो में मॉडर्न टेक्नोलॉजी और डिजाइन्स दिखाए गए हैं। फिल्म में दो हज़ार आठ सौ अंठानवे एडी में होने वाले युद्ध की एक झलक दिखाई गई है। टीजर में दीपिका पादुकोण एक योद्धा की तरह लड़ती हुई नजर आ रही है, वहीं प्रभास बुराई के खिलाफ में लड़ने वाले मसीहा लग रहे हैं। अगर बात की जाए इस फिल्म के रिलीज के बारे में तो बता दें कि project k का निर्देशन नाग अश्विन ने किया है। इसमें प्रभास और दीपिका पादुकोण के अलावा अमिताभ बच्चन, कमल हासन और दिशा पाटनी भी है। ये फिल्म आने वाले साल 12 जनवरी के दिन सिनेमाघरों में दस्तक दे सकती है। फिल्म के टीजर की बात करें तो टीजर शुरुआत होता है कुछ लोगों पर अत्याचार होते हुए दिखाई देते हैं। वहीं पर एक सेना भी दिखाई देती है जो कि शायद इन सब बुराइयों से लड़ने के लिए तैयार होती है। उसी सेना में दीपिका पादुकोण भी खड़ी हुई दिखाई देती है। उसके बाद एंट्री होती है प्रभास की, जो कि एक सुपरमैन की तरह दिखाई देते हैं और वहां बुराई से लड़ते हुए दिखाई। इस फिल्म का नाम Kalki रखा गया है। Kalki का कनेक्शन आज के समय से देखें तो कहा जाता है कि Kaliyug में Kalki अवतार होने वाला है, तो शायद उसी बेस पर इस फिल्म को बनाया जा रहा है और Kaliyug में होने वाली बुराइयों पर किस तरह से युद्ध लड़कर विजय प्राप्त किया जाएगा उस बारे में इस फिल्म को हमें उस बारे में इस फिल्म में हमें दिखाया जा सकता है। तो आप कितने एक्साइटेड हैं प्रभास की फिल्म project k के लिए, कमेंट करके मुझे जरूर बताना। मैं तो काफ़ी एक्साइटेड हूं और मुझे काफ़ी उम्मीद है कि साहो, राधेश्याम और आदि पुरुष के बाद शायद प्रभास कुछ अच्छा करते हुए हमें दिखाई देंगे। तो जो भी हो आपकी राय, कमेंट सेक्शन आपके लिए खुला हुआ है और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से कर दीजिए और इसी तरह की खबरों के लिए बने रहिए मेरे चैनल के साथ।